आज मैं आपको बताने जा रहे हूँ, चेहरे को सुन्दर बनाने का तरीका, सुन्दर बनाने का तरीका दोस्तों, रोज रोज आपको फिस पैक नहीं बनाना पड़ेगा, एक चीज आप बना लीजिए, 6 महीने की फुरसत, और चीज भी ऐसी बनाने जा रहे हूँ न, कि एक बार अगर अपने चेहरे पे लगाओगे ना एक बार में रिजल्ट इतना अच्छा हैगा कि आपका दिल खोसो जाएगा 15 दिन लगा तार लगाईए पड़ोसी भी पूछेंगे भाई इस वक्त चेहरे पे क्या लगा रहे हो बता दीजेगा कि दो चम्मच आपको चावल का आ चक्की से मगाईएगा चक्की सब के करीब होती है घर के घर पे पीस होगे कभी बनान नहीं पाऊगे उसमें दरदरा कान जरूर रहेगा तो दो चम्मच चावल काटा उतना बारिक जितना मैंने बताया है अब आपको दो से तीन चम्मच लाल वाली मसूर की दाल ठीक है ये इतनी मतलब क्या ही बताऊं जाईयों के लिए रंग को गोरा करने के लिए धाग धबों को हटाने के लिए जो पिंपल फुनसी के दाग हुजाते हैं हटी नहीं रहें उसके लिए सबसे बेस्ट चीज है दो से तीन चम्मच इसमें डाल लिए ये इससे अच्छी चीज आप को क्या ही मिलेगी अब लिजे दो चम्मच तीन चम्मच बेसन जिस हिसाब से कितने दिन के लिए बना रहे हो ये तीन चम्मच से बेसन से कम नहीं है बेसन रानियों महरानियों पुराने जबाने का है इसे आप घर का फिस्वास समय जो बाहर का महेंगा महेंगा फिस्वास म जाईएगा ठीक है अब उसके बाद मैं जानी हूँ इसमें डालने मुलेथी पौडर मुलेथी पौडर क्या करती है जाईयों को खतम कर देती है और आपके चेहरे को एक टोन गोरा कर देती जैसे लगता है पहले तो बहुत गोरे थे अब पता नहीं क्यों मेरा चेहरा डल हो तो उसको वापस लाता है मुलेथी पौडर ठीक है तो यह जो चीजे बना रही हूँ यह रिंकल के लिए है कलर को फेयर करने के लिए है ग्लास इसकिन पाने के लिए है और इसमें जारी सबसे खास चीज अलसी अलसी में क्या होता है बिटामिन ई बहुत ज्यादा बिटामि कि दिल खुष जाता किसी की बगल में बैठो के लगा के लगा के लिए तो उसको भी लगा कि बैठे ही रहें तीक है अब पाँच बदाम आपको लेना है बदाम इतनी अच्छी चीज होती है इसमें तेल जो होता है न वह आपको मतब आपके 60 साल तक आपके रिंकल आने ही नहीं देता ऐसी चीजें इसमें बता रही हूं कि बदाम तो भया क्या ही गजब की चीज है आपके चेहरे के लिए और फेरनेस के लिए जल्दी बुढ़ा नहीं होने देती है ठीक किसको सोख है कि जल्दी बुढ़ा हो जाए देको पचास की एज में 50 के लोगो कोई बुराई नहीं है लेकि पचास की एज में आप 70 के लगने लगो वो थोड़ा गलत है ठीक है चिरओंजी जा रही है आधी चमच एक चमच एक चमच चिरओंजी है चिरओंजी क्या ही भया फेरनेस के लिए नई नवेली दुलहन जो बनने जा रही जिसके साधी ब्या है, या साधी पार्टी में आप जा रहे हो, आपके घर में साधी ब्या के त्यारी चल लेगी, बस ये, ये चीज आप बना के रख लिजिए, चुप चाप बातरू में जाईए, और कम से कम 10 मिन प्लेश को लगाईए, या छट पे चले जाईए, मै इसको चालना चलनी से बहुत जादा जरूरी है, चलनी से चलनी जो आटा वाली चलनी होती न, उससे तो इतनी मिन डो में चल जाता, लेकि ये नई चलनी लाईए हो न, तो बड़ा सौख लगी थी, जैसे चलनता नहीं चलनता, लेकि चलन रहा बहुत ही अच्छी तरीके से जैसे चलनी से चलन जाता है, ठीक है, इसमें एक चीज और भी जाएगी और जिसको की बहुत अच्छी चीज है, वो भी आपके चेहरे के लिए, लगाने का तरीका अभी से बता जैसे इसको गुलाब जल, दही, और सब से बेस्ट चीज है कच्चा दूध, कच्चे दूध म ये चीज लगा लेंगे न, तो आप 15 दिन में रिजल्ट देख के दोस्तों हैरान दह जाओगे, कि भाई इस पाउडर से इतनी जल्दी चेहरे में इतनी चमका गई, कलर तो गोरे ही हो गया, सारे फेसपैक एक तरफ और इसे मैं एक तरफ रखती हूँ, इतनी अच्छी ची इतनी अच्छी महक इसकी आती, इतनी अच्छी महक कि मैं आपसे क्या ही बताऊँ, इसको दो चम्मत जरू मिलाईएगा, इस वक्त मेरे पास थोड़ा कम हो चुका है, ठीक है, मिला के रखे, उसके बाद इसको ढख करके, मतर ढखकन लगा करके, रखना कहा है, फ्रिज में फ्रिज में किसी भी जगए पे आप इसको रख दीजिए, उसके बाद आपको कच्छा दूद लेना है, ठीक है, कच्छा दूद लीजिए, थोड़ा सा चम्मत डाली जितना लोगों को आपको बनाना है, कितने लोग लगा रहे हैं, इसको सबसे अच्छी बाद बता है, जो हटा दीजिए दोस्तो,